Welcome to Shukla study point. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे analytic ability and digital awareness से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में और लगभग और लगभग 40 इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर चर्चा करेंगे जिनकी संभावना आपकी परीक्षा में आने की बहुत ज़्यादा है। BA में भी, bsc में भी और bcom के Fifth semester में जब आप होते हैं तो आपको एक Co-Curricular Course के रूप में पढ़ने को मिलता है और उसी Co-Curricular Course में आपको Fifth semester में खास करके analytic ability and digital awareness पढ़ना होता है। Analytic Ability को हिंदी में बोलते हैं विश्लेषण क्षमता, यानी जिसको आप रीजनिंग के नाम से जानते हैं। और डिजिटल जागरूकता का मतलब होता है, मतलब जो डिजिटल आपका अवेयरनेस है इसका मतलब होता है डिजिटल जागरूकता, मतलब कि जैसे जो computer से रिलेटेड जो बेसिक जानकारी है उसके बारे में। तो इससे पहले आपको बता दूं कि कई मॉडल पेपर मैं दे चुका हूं, जैसे विश्लेषण क्षमता यानी रीजनिंग को लेकर के मैंने कई सारे रीजनिंग के चैप्टर्स को पढ़ाया आपको, उसमें मैंने बहुत सारे ऑब्जेक्टिव प्रश्नों पर भी चर्चा करी है। लेकिन आज का जो वीडियो होगा वो रीजनिंग से रिलेटेड नहीं है। आज का वीडियो आपका होगा digital awareness से रिलेटेड, यानी computer से रिलेटेड बहुत सारे जो प्रश्न होते हैं जो पूछे जाते हैं। तो इसी प्रकार से तमाम प्रकार के और वीडियोज़ आपके समक्ष आने वाली है। प्लेलिस्ट में सारी वीडियो डाल चुका हूं मैं, तो प्लेलिस्ट में आप सारी वीडियो को देख सकते हैं। और आपको बता दूं कि computer से जो प्रश्न आपके बनेंगे वो कैसे प्रश्न बनेंगे, तो आज का ये छोटा सा वीडियो आपके समक्ष में लेकर के आया हूं। अगर आप कहेंगे और वीडियो चाहिए हर एक चैप्टर से बनने वाले प्रश्नों के बारे में, तो मैं जल्दी जल्दी हर एक चैप्टर से बनने वाले, हर एक यूनिट से बनने वाले प्रश्नों पर फोकस कर दूंगा। जैसे आज का जो वीडियो है computer से रिलेटेड है और computer का एक सामान्य परिचय हम लोग जानेंगे, computer से कैसे कैसे प्रश्न आपसे छोटे छोटे प्रश्न कैसे बनते हैं ऑब्जेक्टिव में, वो देखेंगे। अब जब नेक्स्ट आपका वीडियो आएगा उसमें हम एम एस वर्ड से बनने वाले, एम एस वर्ड आप जानते हैं, एम एस वर्ड जो होता है word processing सॉफ्टवेयर का एक प्रकार से आप मतलब एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर टाइप का, ठीक है, जिसकी सहायता से किसी भी डॉक्यूमेंट को तैयार किया जा सकता है। तो उसी में एम एस वर्ड भी एक प्रकार से होता है और उसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तमाम प्रकार की चीज़ें होती है एम एस वर्ड के अंतर्गत, बहुत सारी चीज़ें आती है। एम एस वर्ड जो होता है आ, किसी डॉक्यूमेंट को तैयार करने के लिए या और भी तमाम प्रकार के काम करने में उपयोग होता है, जैसे टाइपिंग, संशोधन, फॉर्मेटिंग, सेव करना, प्रिंट करना, ये सब एम एस वर्ड के कार्य होते हैं, ठीक है। एम एस वर्ड का जो एक प्रकार से अगर बात करें तो कई सारी इसकी वो होती हैं, क्रिया होती है कि भाई कैसे इसको करना है, तमाम प्रकार की, ठीक है। एम एस वर्ड का फुल फॉर्म होता है एम एस, एम का मतलब होता है माइक्रो और एस का मतलब होता है सॉफ्ट, तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। एम एस वर्ड जो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के द्वारा बनाया गया है, एम एस ऑफिस का एक भाग है ये, ठीक है, जो विंडोज़ पर word processing के लिए काम में आता है। और उन्नीस सौ पंचानबे में विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का प्रयोग शुरू होता है और उसी के आधार पर ही डी ओ पर आधारित सॉफ्टवेयर का प्रचलन कम होने लगता है और डीओएस आधारित वर्ड प्रोफेसर मतलब कि प्रोसेसर जैसे कि वर्ड स्टार हो गया और भी वर्ड परफेक्ट हो गया, इसका स्थान अब आजकल आप देख रहे हैं एम एस वर्ड ने ले लिया है। और एम एस वर्ड के माध्यम से तमाम प्रकार के काम किए जाते हैं। कोई डॉक्यूमेंट आपको तैयार करना है या कोई डॉक्यूमेंट में काट छाट करनी है, उसको एडिट करना है, डॉक्यूमेंट को आकार देना है आपको, उसको किसी फॉर्मेट में रखना है, या आप टेक्स्ट कर रहे हैं तो उसमें स्पेलिंग व ग्रामर की को आप सुधार सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा डॉक्यूमेंट जो होता है पीडीएफ आपका, उसमें तमाम प्रकार के चित्रों को बनाना, जोड़ना, डॉक्यूमेंट को को फ्लापी या जो डिस्क होता है उसमें स्टोर करना, डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना, डॉक्यूमेंट को सेव करना, ये सब काम जो होते हैं एम एस वर्ड के द्वारा किए जाते हैं। तो एम एस वर्ड भी computer का एक पार्ट है, तो उसके बारे में बनने वाले प्रश्नों को हम चर्चा करेंगे। लेकिन आज का जो वीडियो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ से लगभग और लगभग आपके 10 से 12 प्रश्न आपकी परीक्षा में हो, मतलब हंड्रेड परसेंट आने वाले हैं। तो इन प्रश्न को आप एकदम से ध्यान से रट लीजिएगा, ठीक है। चले, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। किस प्रकार के computer किसी भी समय में सैकड़ों लोगों का समर्थन करता है? What type of computer supports hundred of people at any given time. सबसे मज़ेदार बात यह है कि BSc, BCom या बीए आप किसी भी ग्रेजुएशन के उसमें हैं तो आप आसानी से अपने को करिकुलर को तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषा में आपको मिलेगा, तो आप कोई भी माध्यम में है, किसी प्रकार के से आप तैयारी कर रहे हैं, आपकी लैंग्वेज कुछ भी हो, आप जान पाएंगे, चूँकि हिंदी और अंग्रेजी दोनों में आपको मैं समझाऊंगा। तो किस प्रकार के computer किसी भी समय में सैकड़ों लोगों का समर्थन करते भैया? ऑप्शन ए दिया है डेस्कटॉप computer, ऑप्शन बी है सुपर computer, ऑप्शन सी है मिनी computer, ऑप्शन डी है मेन मेन फ्रेम computer. तो जो मेन फ्रेम computer होता है वो किसी प्रकार के computer किसी भी मतलब जो है खासकर का जो मेन फ्रेम computer होता है, फ्रेम computer, वो किसी भी समय में सैकड़ों लोगों का समर्थन कर सकता है। तो ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न, मॉडर्न computer पहले computer की तुलना में होते हैं, बताएं। मॉडर्न computer जो होते हैं, modern computer compare to earlier computers, मतलब जो पहले के computer आते थे उनसे तुलना कैसे की जाती है? तो मॉडर्न computer जो होते हैं वो एक प्रकार सबसे पहली बात बहुत तीव्र होते हैं और बहुत छोटे होते हैं। पहले के computer बहुत बड़े-बड़े हुआ करते थे, बड़ी दिक्कत होती थी उसको आ, कहीं पर ले आ जाने में। आजकल के computer क्या है, कहीं पर भी आप सेट कर सकते हैं, बहुत ही वज़न में हल्के होते हैं, छोटे होते हैं, तीव्र होते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है faster and smaller. Next question, आठ बिट का एक संग्रह क्या कहलाता है? A collection of eight bits is called byte, शब्द, रिकॉर्ड या फाइल, क्या बोलते हैं उसको? फटाफट से आप बताएंगे। आठ बिट का एक संग्रह कहलाता है बाइट, ठीक है। बी वाई टी ई और बी I T E दो, बी I T S दोनों में अंतर है, ठीक है। तो आठ बिट का जो संग्रह होता है, बिट माने बी I T, ठीक है, उसको बोलते हैं बिट, ठीक है।
और जो बाइट होता है वो आठ बिट को मिलाने मिलाएंगे तो एक बाइट बनेगा, ठीक है। ऐसे बाइट से मेगाबाइट बनता है, ठीक है। और उसके बाद में जैसे कि बाइट बनता है, उसके बाद में फिर आपका जो है किलो बाइट बनता है, यानी कि केबी बनता है, फिर मेगाबाइट यानी एमबी बनता है, ऐसे बनता है, ठीक है। आगे देखें, अगला प्रश्न, यूनिक्स का आविष्कार किसने किया? बताएं, हु इन्वेंटेड यूनिक्स, किसने किया भाई? फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। केन थॉम्सन, जॉन नेपियर या हरमन हॉलरेथ या फिर none of these. Correct answer क्या होगा इसका? यूनिक्स का आविष्कार किया केन थॉम्सन ने, ऑप्शन नंबर ए दिया है, करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है इनमें से, बताएं। Which of the following is not an operating system? D O S यानी कि डोस, एम एस वर्ड नाइन्टी एट, विंडोज़ और यूनिक्स, इन चारों में से कौन ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? यानी तीन इनमें से ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडोज़, यूनिक्स और डोज, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, जबकि एम एस वर्ड जो होता है, एम एस वर्ड नाइन्टी एट, ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। Option number B correct answer होगा। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ऑपरेटिंग सिस्टम है इनमें से कौन सा ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग सिस्टम है भैया? देखिए, एक्सेल, पावर पॉइंट या यूनिक्स या उपरोक्त सभी। तो भाई ऑपरेटिंग सिस्टम है आपका Unix, option number C correct answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बनेगा, निम्न में से कौन सा इनपुट यूनिट है, बताएं। Which of the following in the input unit. Input unit अगर बात करें इनपुट यूनिट की, अच्छा आउटपुट यूनिट में जैसे कि आपका प्रिंटर हो जाता है, आपका जो है मॉनिटर हो जाता है, ये सब आपके आउटपुट यूनिट है, ठीक है, जो कि computer से बाहर के साथ जुड़ते हैं। जबकि आप देखते हैं जो इनपुट डिवाइस होती है, इनपुट डिवाइस की अगर बात करें तो इनपुट डिवाइस में जैसे जो आंतरिक चीज़ें हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई पड़ होगा ऑप्शन में, प्रश्न क्या पूछ रहा है कि कौन सा इनपुट यूनिट है, तो इनपुट यूनिट में आपका आ जाएगा जैसे कि आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, या इसके अलावा ट्रैक बॉल हो गया, ये सब आपके क्या हैं, ये सब आपके भैया इनपुट डिवाइस है, इनपुट यूनिट है। Option number D correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, निम्न में से कौन सा एक यूनिट मतलब कि एक इनपुट यूनिट है, which of the following is input unit, monitor, printer या प्लॉटर या फिर एम आई सी आर। फटाफट से आप बताने का प्रयास करेंगे तो उसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एम आई सी आर जो है ये आपका एक इनपुट यूनिट है। जबकि बात करें मॉनिटर की, प्रिंटर की और प्लॉटर की, ये सब एक आउटपुट यूनिट है जो कि computer से जुड़ते हैं बाहर से। तो option number D correct answer हो जाएगा इसका। ये एक जो एम आई सी आर जो होता है ये एक इनपुट यूनिट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, स्कैनर है, द स्कैनर इज, स्कैनर क्या होता है? आउटपुट डिवाइस, इनपुट डिवाइस या इनपुट एंड आउटपुट डिवाइस या फिर स्टोरेज डिवाइस। फटाफट से आप बताएंगे। स्कैनर जो होता है, वो कैसी डिवाइस है? तो स्कैनर इनपुट डिवाइस के अंतर्गत आती है। ऑप्शन नंबर बी में करेक्ट आंसर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, बी डी यू प्रयुक्त होता है, B D U is used as an input के लिए, आउटपुट के लिए, फिर दोनों के लिए, फिर किसी के लिए भी नहीं। बताएं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। वी डी यू जो होता है वो आउटपुट के लिए प्रयोग किया जाता है। किसके लिए भैया? आउटपुट के लिए। Option number B correct answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से दो इनपुट डिवाइस हैं? Which two of these are input devices. Input माने जो अंदर से जुड़ा हुआ होता है computer से एकदम से, आउटपुट माने जो बाहरी चीज़ें होती है। तो दो इनपुट डिवाइस इनमें से कौन सी भैया फटाफट से आप बताएंगे, प्रिंटर, मॉनिटर या कुंजी पटल यानी जिसको आप कीबोर्ड बोलते हैं अंग्रेजी में, स्कैनर। तो आप, आप सभी को पता होगा दो इनमें से कौन से भैया, दो कौन से ऐसे हैं जो कि आपके इनपुट डिवाइस हैं। तो एक तो आपका हो जाएगा आपका कीबोर्ड और एक हो जाएगा स्कैनर। ये सब इनपुट डिवाइस है। मॉनिटर, प्रिंटर, प्लॉटर ये सब आपके आउटपुट डिवाइस हैं। तो तीन और चार किसमें दिया हुआ है? तीन चार डी में दिया, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखें, ये प्रश्न आपका बहुत महत्वपूर्ण है, हमेशा पूछा जाता रहा है। प्रश्न है रैम का पूरा अर्थ क्या है? The the full form of RAM is R A M. ये रैम होता है, रैम का मतलब क्या होता है? रैम और रोम दो चीज़ें होती है। रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। क्या होता है? रैंडम एक्सेस मेमोरी इसका फुल फॉर्म होता है। Option number D correct answer होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका रोम का पूरा अर्थ क्या होता है, यानी कि रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? Full form full form of ROM is बताइए। तो read only memory, read only memory, read only memory, option number B correct answer हो जाएगा। ये होता है रोम का पूरा अर्थ, ठीक है। आगे देखिए, यू यू आर एल जो होता है, यू आर एल जो वो किसको डिनोट करता है, किसको व्यक्त करता है, मतलब उसका पूरा नाम या उसकी फुल फॉर्म क्या है। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका बताएं। यू माने होता है यूनिफॉर्म, आर मतलब होता है रिसोर्स और एल का मतलब होता है लोकेटर, यानी कि यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। कहीं पर अगर आपको दिया हो uni uniform resource locator, option number A correct answer हो जाएगा। उसी को यू आर एल कहते हैं। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आएगा। आगे देखें, computer का अंतरी अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क क्या है? The international network of computer is search engine, W W W या फिर याहू या फिर नन ऑफ these. तो आप सभी को पता होगा computer का अंतर्राष्ट्रीय नेटवर्क जो होता है डब्ल्यू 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 होता है। ऑप्शन नंबर किसी भी वेबसाइट से पहले आप देखते हैं डब्ल्यू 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 डॉट आपको मिलता है, तो option number B correct answer हो जाएगा। वर्ल्ड, अच्छा डब्ल्यू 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 का फुल फॉर्म क्या होता है, प्रश्न आपसे पूछता है। वर्ल्ड वाइड वेब इसका फुल फॉर्म होता है डब्ल्यू डब्ल्यू का, ठीक है। आगे देखिए, बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है, फटाफट से वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। जितने भी लोग देख रहे हैं वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। प्रश्न है निम्न में से ना, फटाफट से आप बताएंगे करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा। प्रश्न आपसे पूछा गया है निम्न में से कौन, मतलब निम्न में से नासवान मेमोरी है। नासवान मेमोरी कौन सी भाई? तो एस डी रोम जो होता है, एस डी जो रोम होता है वही नाशवान मेमोरी होती है। Option number C correct answer हो जाएगा। आगे देखेंगे, निम्न में से किससे सूचना सबसे तेज गति से प्राप्त की जा सकती है? हार्ड डिस्क से, मैग्नेटिक डिस्क से, फ्लॉपी डिस्क से या फिर इनमें से कोई किसी से भी नहीं। तो सबसे तेज जो सूचना प्राप्त की जा सकती है तेज गति से वो हार्ड डिस्क से प्राप्त की जाती है। Option number A correct answer होगा। अगला प्रश्न आपसे बन सकता है, माइक्रो प्रोसेसर स्थापित किया जाता है मदरबोर्ड पर या मेमोरी पर या नेट नेटवर्क इंटरफेस कार्ड पर या इनमें से सभी, मतलब किसी पर भी नहीं। तो माइक्रो प्रोसेसर जो होता है वो मदरबोर्ड पर स्थापित किया जाता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, हार्डवेयर से क्या मतलब होता है? हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। तो हार्डवेयर जो होता है वो आपका मान लेते हैं हार्डवेयर जो है और सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर आपका जो बाहरी आवरण होता है वो होता है, यानी कि शरीर, जैसे आप मान लेते हैं आपका शरीर हार्डवेयर है और आपकी आत्मा क्या है, सॉफ्टवेयर है। जब तक सॉफ्टवेयर है तब तक आपकी शरीर ठीक ठाक है, लेकिन जैसे सॉफ्टवेयर यानी आत्मा निकल जाती है तो आपका शरीर जो होता है वो नष्ट हो जाता है, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर जो होता है वो नयनम छिदन शस्त्राणि नयनम दहति पावकः न चैनम क्लेदयन्ति आपो न शोषयति मारुतः, मतलब वो आत्मा की भांति होता है जो कभी नष्ट नहीं होता है। जबकि आप देखते हैं सॉफ्टवेयर आपको डलवाना पड़ता है, ऐसे ऐसे आत्मा जो होती है एक निश्चित समय के लिए आती है और फिर चली जाती है, अपना रूप परिवर्तित कर लेती है, ठीक है, अपने हिसाब से। लेकिन जब तक सॉफ्टवेयर है तो सॉफ्ट सॉफ्टवेयर आपका अचानक मतलब आप देखते हैं उड़ जाता है, वो आत्मा से तुलना जरूर करते हैं, लेकिन अब थोड़ा सा क्या होता है कि सॉफ्टवेयर आप जब मन होता है कि आप डलवाते वही सॉफ्टवेयर चलता है जितने समय के लिए चलता है, ऐसे। अब यहाँ पर प्रश्न जो पूछा गया हार्डवेयर से क्या मतलब, तो हार्डवेयर जो होता है वो computer के जो भौतिक अंग होते हैं वो होते हैं, मतलब computer का जो बाहरी तत्व आपका होता है वो option number B correct answer होगा। जिसको आप छू और देख सकते हैं उसी को भौतिक कहते हैं, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्डवेयर नहीं है? हार्डवेयर इनमें से कौन सा नहीं है भैया? हार्डवेयर देखें, स्कैनर, ओसीआर, ये सब जो होते हैं आपके ये सॉफ्टवेयर होते हैं, जबकि वर्ड प्रोफेसर जो होता है, सॉरी एक मिनट, ओसीआर, स्कैनर, ये सब क्या है आपके? अच्छा, इसमें पूछा गया क्या कि हार्डवेयर नहीं है, तो वर्ड प्रोफेसर जो होता है ये हार्डवेयर नहीं है, बाकी स्कैनर, ओसीआर ये सब हार्डवेयर के अंतर्गत आते हैं। वर्ड प्रोसेसर एक सॉफ्टवेयर होता है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, उस डिवाइस का नाम बताएँ जो दो computer को टेलीफोन लाइन से जोड़ता है, बताएँ। तो दो कंप्यूटरों को टेलीफोन लाइन से कौन जोड़ता है? वो कर, ऐसा काम करने वाला है modem, modem, modem. Option number B correct answer होगा। आगे देखेंगे, इनमें से कौन सी मेमोरी सबसे तेज मेमोरी होती है? सीडी रोम, फ्लॉपी रोम या फिर कैश, कैश मेमोरी या हार्ड डिस्क। तो कैश मेमोरी जो होती है सबसे तेज होती है। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीबोर्ड की कौन सी की का प्रयोग, प्रयोग प्रोग्राम निरस्त करने के लिए किया जाता है? बताएँ, कीबोर्ड में कौन सी बटन या की का प्रयोग प्रोग्राम को निरस्त करने के लिए किया जाता है? तो ई एस सी का, ई एस सी का जो है कोई प्रोग्राम तो उसको निरस्त करने के लिए जो बटन होती है ई एस सी बटन दबाई जाती है। Option number C correct answer होगा।
उस पर computer के कीबोर्ड पर होती है बटन। अगला प्रश्न आप देखेंगे, निम्न में से कौन सा इनपुट उपकरण नहीं है? इनपुट उपकरण कौन सा नहीं भाई इनमें से बताएं। तो प्रिंटर जो है ये आउटपुट है, इनपुट नहीं है। Option number C correct answer हो जाएगा। बाकी स्कैनर, डिजिटल कैमरा और कीबोर्ड ये सब इनपुट उपकरण होते हैं, जबकि प्रिंटर आउटपुट उपकरण होता है। आगे देखिए, निम्न में से कौन एक सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है? सिस्टम सॉफ्टवेयर आप देखेंगे आपका एम एस डॉस जो होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर है। एम एस पावर पॉइंट ये आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं है। M S power point system software नहीं है। बाकी विंडोज़, यूनिक्स ये सब सिस्टम सॉफ्टवेयर है, एम एस डॉस, ठीक है। Option number B correct answer होगा। आगे देखिए अगला प्रश्न है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है ये आपका सॉफ्टवेयर जो होता है वही ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। Option number C correct answer हो जाएगा। आगे देखिए प्रश्न है, एक ऐसा प्रोग्राम जो उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में बदलता है उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं कंपाइलर। कंपाइलर जो होता है एक ऐसा प्रोग्राम होता है जो एक उच्च स्तरीय भाषा को मशीनी भाषा में कन्वर्ट करता है। ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर होगा। आगे देखिए अगला प्रश्न है, वह भाषा, प्रश्न बड़ा ज़बरदस्त है। प्रश्न है, वह भाषा जिसे computer समझ सकता है तथा लागू कर सकता है वह कहलाती है। तो वह ऐसी भाषा को जो जिसको computer समझ सकता है और लागू कर सकता है उसको बोलते हैं मशीनी भाषा। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे देखेंगे, सॉफ्टवेयर होता है प्रोग्रामों का सेट, computer में प्रयुक्त होने वाला उपकरण, एक हल्के वजन का उपकरण या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो सॉफ्टवेयर जो होता है प्रोग्रामों का एक सेट होता है। ऑप्शन नंबर इसका आ करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, मुख्य मेमोरी और सीपीयू के बीच की हार्ड स्पीड मेमोरी को हम क्या कहते हैं? तो मुख्य मेमोरी और सीपीयू के बीच की जो हार्ड डिस्क या हार्ड स्पीड मेमोरी होती है उसको कैसे मेमोरी बोलते हैं? ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, फटाफट से आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न चल रहा है भाई, आप लोग बहुत ज़्यादा लगातार इस वीडियो को लेकर के लगातार डिमांड कर रहे थे, तो मैंने सोचा आपके लिए ये वीडियो लाई जाए, ठीक है। और इस समय आप देख ही रहे होंगे बहुत सारी शादियों का मौसम चल रहा है, तो ऐसे में क्या हो रहा है कि भाई बड़ा बहुत ज़्यादा व्यस्तता चल रही है। कभी कभी क्या होता है कि भाई घर में बगल में शादी पड़ गई तो उसमें फिर जाना पड़ जा रहा है, और मतलब अगर नहीं जाओ तो गुस्सा हो जा रहे हैं लोग। तो ऐसी स्थिति में थोड़ा सा एक दो दिन क्लास बीच में नहीं हो पाई थी और एक दो दिन और ऐसे हो सकता है हो जाए, बट हम प्रयास यही करेंगे कि सारे दिन आपकी क्लास हो। इसीलिए आप देखते हैं इन्फॉर्मेशन सुबह से नहीं मिली होगी आपको इस क्लास की, ठीक है। लेकिन मैं अभी जब रात में खाली हुआ तो मैंने सोचा कि आपके लिए कुछ व्यवस्था करी जाए। चले आगे देखें, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्न में से कौन सा एक वेब ब्राउजर है? Which of the following is a web browser? फटाफट से आप बताएंगे वेब ब्राउजर इनमें से कौन सा है। देखिए इंटरनेट एक्सप्लोरर जो है या एक्सप्लोरर, ये भी एक वेब ब्राउजर है। नेटस्केप, मोज़ेक, ये सब क्या है, एक वेब ब्राउजर ही है। ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे, ये सभी वेब ब्राउजर हैं। आगे देखिएगा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी सुरक्षा तकनीक नहीं है? Which of the following is not a security technique? बताएं। पासवर्ड सिक्योरिटी टेक्निक के अंतर्गत आता है, सॉरी प्रश्न क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन सी सुरक्षा तकनीक नहीं है? डिजिटल सिग्नेचर, बायोमेट्रिक या सेल एएलसी। देखिए तो पासवर्ड एक सुरक्षा तकनीक है, डिजिटल सिग्नेचर अगर आप करते तो वो भी आपका सुरक्षा तकनीक के अंतर्गत आता है। बायोमेट्रिक यानी कि अंगूठा वगैरह लगाते वो भी है। सेल ए एल एस सी जो है ये डिजिटल यानी सुरक्षा तकनीक नहीं है। Option number D correct answer होगा। आगे देखें अगला प्रश्न, निम्न में से कौन सी एक प्राथमिक भंडारण डिवाइस है, मतलब जो इकट्ठा करती है, स्टोरेज डिवाइस है। Which of the following is primary storage device बताएं। तो प्राइमरी स्टोरेज डिवाइस जो है वो खास करके इनमें से कोई नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी लगा देंगे करेक्ट आंसर, ना तो चुंबकीय डिस्क, ना चुंबकीय टेप, ना ऑप्टिकल डिस्क। आगे देखेंगे एक computer प्रोग्राम इनमें से कौन क्या करता है। अ computer प्रोग्रामर एक गणना के लिए सब सोच समाप्त कर सकता है, आ, समाप्त कर देता है, या इनपुट डेटा तेजी से प्रवेश कर सकते हैं, या computer उपकरणों के सभी प्रकार के काम कर सकते हैं, तो केवल या फ्लो चार्ट आकर्षित कर सकते हैं। तो एक computer प्रोग्रामर जो होता है computer उपकरणों के सभी प्रकार के काम कर सकते हैं। ऑप्शन नंबर सी में दिया है can operate all types of computer equipment, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, अगला प्रश्न, प्रश्न है कौन सी computer स्मृति वर्तमान सीपीयू के द्वारा संशोधित या संसाधित तथा भंडारित कार्यक्रमों और समंक के लिए प्रयोग किया जाता है। Which computer memory is used for storing programs and data currently being proceed by the CPU, बताएं। विपुल स्मृति, आंतरिक स्मृति, अस्थायी स्मृति या uh, जो है प्रोम, बताएं करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आंतरिक स्मृति, इंटरनल मेमोरी, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, computer डेटा में एक त्रुटि को कहा जाता है, an error is computer data is called, तो उसको बोलते हैं बग यानी कि दोष। Option number B correct answer होगा। आगे देखेंगे अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा computer नेटवर्क का एक प्रकार नहीं है? Which of the following is not a type of computer network, बताएं। करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा। तो इनमें से computer नेटवर्क का एक प्रकार जो नहीं है, देखिए मेट्रो ये computer नेटवर्क का प्रकार नहीं, बल्कि प्रोफेशनल एरिया नेटवर्क यानी जिसको पैन बोलते हैं वो, इसके अलावा लोकल एरिया नेटवर्क जिसको एल ए एन बोलते हैं, और इसके अलावा रिमोट एरिया नेटवर्क जिसको आप आर ए एन बोलते हैं। तो ये नेटवर्क के प्रकार होते, खास करके computer नेटवर्क के प्रकार होते, जबकि मेट्रो कोई नेटवर्क का प्रकार नहीं होता। Option number D correct answer हो जाएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, निम्न में से जो स्मृति पढ़ी जा सकती है उसे कहते हैं memories which can be read only are called dash memories, RAM, ROM या प्रोम या फिर इप्रोम, बताएं करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा।
तो जो स्मृति पढ़ी जा सकती है उसको हम रोम बोलते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ROM is right answer. Read access या रीड, मतलब कि इसको बोलते हैं, क्या फुल फॉर्म होता है इसका भाई, फटाफट से आप बताएंगे। रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? अभी मैंने शुरुआत में आपको बताया था, रोम का फुल फॉर्म होता है रेड, मतलब रीड ओनली मेमोरी। रैम का फुल फॉर्म होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये दोनों को ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट रहता है, परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता रहता है। आगे देखिए, 1000 बाइट्स को क्या कहते हैं? 1000 बाइट्स रिप्रेजेंट आ, तो 1000 बाइट को हम लोग क्या बोलते हैं? आप देखते हैं 1000 बाइट अगर फ़ोन चलाते हो तो भी आप जानते हो 1000 बाइट को वन के बी बोलते हैं। अच्छा, के बी को, के बी का फुल फॉर्म होता है किलो बाइट, तो option number C correct answer हो जाएगा। अच्छा, जब आपका 1000 के बी होता है तो उसको क्या बोलते हैं? 1000 के बी को एक एम बी बोलते हैं, ठीक है, एक एम बी, ठीक, क्या बोलते हैं? एक एम बी, बी ऐसे लिखते हैं, एक एम बी हो जाता है। इसके अलावा अगर बात करें एक हज़ार एम बी की, तो एक हज़ार एम बी जब हो जाती है, ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं? एक जी बी, ठीक है, गीगाबाइट, ठीक है, मेगाबाइट इसको बोलते हैं, इसको गीगाबाइट बोलते हैं। तो ये आपको समझना पड़ेगा, ये, ये प्रश्न आपसे पूछेंगे तो आसानी से आप बता पाएंगे जब आप समझे रहेंगे। तो एक हज़ार बाइट्स को, अ, एक किलो बाइट बोलते हैं, एक हज़ार किलो बाइट को एक मेगाबाइट बोलते हैं, ठीक है, और एक हज़ार मेगाबाइट को एक गीगाबाइट बोलते हैं, ठीक है, या तो गीगाबाइट आपका जो जी बी होता है उसी को गीगाबाइट बोलते हैं, ठीक है, एक जी बी जो होता है, और एम बी होता है आपका मेगाबाइट, ठीक है, और जो आपका के बी होता है वो होता है आपका क्या भाई, के बी जो होता है कि किलोबाइट होता है, ठीक है। तो एक हज़ार बाइट को हम क्या बोलेंगे? Kilobyte. Option number C correct answer होगा। आगे देखेंगे, computer माउस मेज की सतह पर चलता है जबकि ट्रैक बॉल है, आ, बताएं। Whereas a computer mouse moves over the table surface the track ball is, बताएं। computer माउस मेज की सतह पर चलता है जबकि ट्रैक बॉल जो होता है स्थिर रहता है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। आगे देखेंगे, प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, निम्न में से कौन सा इनपुट डिवाइस में सम्मिलित नहीं है? इनमें से देखिए, मॉडेम, कीबोर्ड, स्कैनर या optical mark reader. Optical mark reader, scanner और कीबोर्ड, ये सब आपके इनपुट डिवाइस हैं, आंतरिक डिवाइस होते हैं, जबकि मॉडेम जो होता है ये बाहरी डिवाइस है। ऑप्शन नंबर आ करेक्ट आंसर हो जाएगा, आउटपुट है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, जब आप computer सिस्टम से किसी डेटा को हटा, मतलब डाटा को हटाते हैं, एक यूनिट उस डाटा को मशीन में समझने योग्य बनाने के लिए परिवर्तित करती है, उस यूनिट का क्या नाम होता है? बताएं। When you enter data in the computer system, a unit is responsible to convert that data into machine understandable form. Name of the unit is, बताएं। उसको बोलते हैं इनपुट इंटरफेस। करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, input interface is right answer. तो इस तरीके से आप लोगों ने computer से जुड़े हुए बहुत सारे प्रश्नों को समझा और जाना। अच्छा, प्रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? मैंने आपको बताया था प्रोम का फुल फॉर्म क्या होता है।
देखिए रोम रैम का तो आप लोगों ने जान लिया। प्रोम का फुल फॉर्म होता है प्रोग, प्रोग्रामेबल रेड ओनली मेमोरी, ठीक है। रोम में पी आगे जोड़ दो तो उसको उसमें प्रोग्रामेबल जोड़ दो, ठीक है, आपका हो जाता है वो। तो ऐसे समझें इसको, चीज़ों को जानने का प्रयास करें। आपसे प्रश्न आपसे ऐसे पूछेगा तो आप आसानी से बता पाओगे, ठीक है, क्लियर। तो इस तरीके से आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्नों को समझ लिया और लगभग ये 40 से बहुत ज़्यादा प्रश्न थे तो आसानी से आप लोगों ने समझ लिए। मैंने यहाँ पर 40-45 वैसे लिख दिया था, बाकी लगभग 40-50 प्रश्न तो आपने समझ लिया, बहुत सारी चीज़ें वैसे मैंने आपको बता दी। चलिए फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। इसी प्रकार से अपना प्यार हमेशा बनाए रखेंगे। Good night, I love you. बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए। चलें मिला जाए फिर नेक्स्ट वीडियो में। इसी प्रकार से अगली वीडियो जब आएगी तो उसमें हम और भी चीज़ों पर चर्चा करेंगे। तो ये मॉडल पेपर आपको कैसा लगा, क्या इसी प्रकार से और भी वीडियोज़ आपको चाहिए तो फटाफट से कमेंट करके बताओ कि सर ऐसी वीडियो और दीजिए। धन्यवाद।